Hello friends, welcome to electricalhub. इस वीडियो में हम सीखेंगे polar plot ड्रॉ करना, जहां पे हमें एक open loop transfer function दिया हुआ है जी एस एच एस के टर्म में one upon one plus T one S into one plus T two S. इसका हमें polar plot ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर हमें polar plot ड्रॉ करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे, सिंपल स्टेप्स हैं, उनको हम फॉलो करते जाएंगे और लास्ट में हम ड्रॉ करेंगे polar plot. ठीक है, तो चलिए सॉल्यूशन पे आते हैं। Polar plot ड्रॉ करने के लिए पहला स्टेप होता है, स्टेप वन लिखता हूं मैं यहाँ पे, put S is equal to J omega. तो जो हमें ट्रांसफर फंक्शन दिया हुआ है वहां पे जहां जहां भी एस है वहां पे हम पुट करेंगे जे ओमेगा। तो देखिए क्या होगा, हमें ट्रांसफर फंक्शन मिलेगा G J omega H J omega is equal to one upon one plus T one J omega into one plus T two J omega. ठीक है, ये एक इक्वेशन मिला। दूसरा स्टेप टू, स्टेप टू में हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। फाइंड मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे इसका। देखिए तो ये होगा mod of G J omega H J omega is equal to क्या हो जाएगा, देखिए मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, इसके लिए लिखेंगे वन अपॉन रियल का स्क्वायर, रियल कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी कंपोनेंट का स्क्वायर और उसका अंडर रूट कर देंगे। तो देखिए लिखेंगे under root one square plus T one square omega square. उसी तरह इसका लिखेंगे मैग्नीट्यूड, तो one square plus T two square omega square. ये इसका मैग्नीट्यूड हो गया। इसको एम से भी लिखते हैं, एम इज इक्वल टू हो जाएगा ये। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद देखिए स्टेप थ्री पे आते हैं। स्टेप थ्री पे हमें क्या करना होता है, एंगल निकालना होता है। तो एंगल को हम लिखते हैं फाई से। फाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए जब भी हम एंगल निकालेंगे तो एंगल के लिए लिखेंगे tan inverse imaginary part upon real part. तो ये होगा हमारा angle phi is equal to. ठीक है, इसको अभी साइड कीजिए। अब इसका यूज करके हम देखिए एंगल निकालेंगे यहाँ पे। तो एंगल निकालने के लिए हम इस, इस टर्म का यूज करेंगे, इसका यूज नहीं करेंगे मैग्नीट्यूड का। तो देखिए पहले इस टर्म का हम एंगल निकालेंगे, ये किस में है, डिनोमिनेटर में है, तो डिनोमिनेटर को हम हमेशा लिखेंगे माइनस में, याद रखेंगे माइनस टेन इनवर्स, इसका इमेजिनरी पार्ट कौन सा है, ओमेगा टी वन, और इसका रियल पार्ट क्या है, वन, तो अपॉन में लिखेंगे वन। फिर से देखिए ये डिनोमिनेटर में है, इसका भी एंगल निकालेंगे तो यहां लिखेंगे माइनस टेन इनवर्स इसका इमेजिनरी पार्ट हुआ ओमेगा टी टू और रियल पार्ट हुआ वन, तो ये हुआ एंगल। ठीक है, इसका हम और आगे यूज करेंगे। देखिए अब बढ़ते हैं स्टेप फोर पे। यहाँ पे हमने एक टेबल ड्रॉ किया है जिसमें हम लिखेंगे स्टार्टिंग पॉइंट, जहाँ पे हम पुट करेंगे ओमेगा को जीरो, और टर्मिनेटिंग पॉइंट निकालेंगे, वहां पर पुट करेंगे omega is equal to infinite. तो इसके लिए हम पहले मैग्नीट्यूड निकालेंगे और एंगल निकालेंगे, दोनों निकालेंगे कब, जब omega is equal to zero हो और omega is equal to infinite put करें। तो देखिए मैग्नीट्यूड के लिए मैग्नीट्यूड में पुट करेंगे, यहाँ पे देखिए मैग्नीट्यूड का हमें ये एक्सप्रेशन है, और एंगल निकालेंगे तो एंगल में पुट करेंगे। ठीक है, तो पहले मैग्नीट्यूड निकालते हैं। तो omega is equal to zero जब पुट करेंगे मैग्नीट्यूड में, तो देखिए ये ओमेगा यहाँ पर जीरो पुट करेंगे और यहाँ पर जीरो पुट करेंगे तो ये हो जाएगा one upon under root one, that means one. तो हमें मैग्नीट्यूड मिला वन। उसी तरह हम एंगल निकालेंगे जीरो पे, तो देखिए टेन इनवर्स जीरो हो जाएगा ये माइनस टेन इनवर्स जीरो, तो टेन इनवर्स जीरो होता है जीरो, जीरो एंगल, तो माइनस जीरो माइनस जीरो तो जीरो एंगल होगा। उसी तरह टर्मिनेटिंग पॉइंट निकालेंगे तो इसके लिए omega is equal to infinite put करेंगे। तो इनफाइनाइट देखिए मैग्नीट्यूड में पहले पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा ये टर्म, प्लस ये टर्म भी इनफाइनाइट हो जाएगा, तो वन अपॉन इनफाइनाइट क्या होता है, जीरो होता है, तो मैग्नीट्यूड मिला हमें जीरो। उसी तरह एंगल निकालेंगे तो एंगल निकालने के लिए देखिए इस टर्म का यूज करेंगे, इसमें हम omega is equal to infinite put करेंगे तो ये मिलेगा tan inverse minus tan inverse infinite minus tan inverse infinite. तो टेन इनवर्स इनफाइनाइट होता है 90 डिग्री, तो माइनस नाइन्टी डिग्री और यहाँ भी माइनस नाइन्टी डिग्री मिलेगा, इज इक्वल टू कितना मिलेगा, माइनस वन एट्टी डिग्री। तो यहाँ पर एंगल मिलेगा माइनस वन एट्टी डिग्री। अब स्टेप फाइव पे आते हैं। स्टेप फाइव, इसमें हम निकालेंगे रोटेशन ऑफ प्लॉट। तो ये हम कैसे निकालते हैं, इसके लिए phi two minus phi one लिखते हैं। देखिए ये है फाई टू और ये है phi one, means angle one and angle two. तो इसको निकालेंगे तो ये होगा देखिए minus one eighty degree minus zero degree, that means ये होगा माइनस वन एट्टी डिग्री। ठीक है, तो देखिए माइनस मिला तो रोटेशन क्या होगा, क्लॉकवाइज, और अगर प्लस मिलता तो एंटी क्लॉकवाइज होता। इसको याद रखेंगे, अभी माइनस मिला है मतलब क्लॉकवाइज। ठीक है, अब हम इस टेबल की हेल्प से और इस स्टेप फाइव की हेल्प से हम बनाएंगे polar plot. तो यहाँ पे हमने इसका एक्सिस बना लिया है polar plot के लिए। ये होता है रियल एक्सिस, ये होता है इमेजिनरी, उसी तरह ये माइनस रियल और ये माइनस इमेजिनरी, और ये होता है ओरिजिन जीरो, ठीक है, अब इस डाटा का यूज करेंगे हम। तो देखिए पहले स्टार्टिंग पॉइंट पे आते हैं। स्टार्टिंग पॉइंट पे मैग्नीट्यूड है वन, ठीक है, किस एंगल पे, जीरो डिग्री वाले एंगल पे। तो देखिए ये होता है जीरो डिग्री, ये नाइन्टी डिग्री, ये वन एटी डिग्री, ये टू सेवेंटी डिग्री और फिर से ये थ्री सिक्सटी डिग्री। अब देखिए स्टार्टिंग पॉइंट है तो स्टार्टिंग पॉइंट में हमें omega is equal to zero put किए थे, तो मैग्नीट्यूड मिला था वन और एंगल जीरो, मतलब कि इतना श्योर है कि स्टार्टिंग पॉइंट इस एंगल पे होगा जीरो डिग्री वाले, और मैग्नीट्यूड हमें मिला है वन। तो चलिए यहाँ पर कहीं एज्यूम करते हैं वन, ये मान के चलिए मैग्नीट्यूड वन है, तो यहाँ से हमें स्टार्ट करना है। ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट हमें मिल गया है। अब देखिए रोटेशन क्या है, रोटेशन हमें मिला था माइनस वन एटी डिग्री, तो क्लॉकवाइज, ठीक है, तो क्लॉकवाइज क्या होता है इस एंगल में, देखिए ऐसे घूमेंगे तो ये होता है क्लॉकवाइज। ठीक है, तो यहाँ से देखिए हम इधर घूमेंगे, इसका मतलब ये हुआ, ये क्लॉकवाइज हुआ, ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अब बात करते हैं टर्मिनेटिंग पॉइंट, मतलब एंड पॉइंट। एंड पॉइंट कहाँ है, मैग्नीट्यूड जहाँ जीरो होगा, मतलब कि यहाँ आएगा, ठीक है, यहाँ खत्म होगा। और देखिए माइनस वन एटी डिग्री वाले एंगल पे, मतलब कि ये एक माइनस वन एटी डिग्री है, plus one eighty degree and minus one eighty degree same होता है। ठीक है, तो और हमें रोटेशन कितना करना है, वन एटी डिग्री, ठीक है, minus means clockwise, clockwise direction में हमें वन एटी डिग्री रोटेट करना है। तो देखिए अगर यहां से स्टार्ट करें हम, तो यहां से देखिएगा अगर मैं यहां चला जाऊं तो ये कितना हुआ, नाइन्टी डिग्री रोटेशन, ठीक है, नाइन्टी डिग्री रोटेशन। देखिए इस डायरेक्शन में, इसका डायरेक्शन इस डायरेक्शन में हुआ, ठीक है। अब हमें क्या करना है, नाइन्टी डिग्री तो हो गया और वन एटी डिग्री रोटेशन करना है, तो नाइन्टी डिग्री और रोटेट होते हैं कहां से, यहां से। तो देखिए यहां से ये, और हमें कहां खत्म करना है, जीरो पे। तो ये क्या हुआ, ये फिर से नाइन्टी डिग्री रोटेशन हो गया। तो टोटल कितना रोटेशन हुआ, टोटल वन एटी डिग्री रोटेशन। तो देखिए ये फुलफिल हो गया, वन एटी डिग्री रोटेशन हमने किया, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट था हमारा मैग्नीट्यूड वन, ठीक है, ये हुआ कब, वो ओमेगा is equal to zero पे। एंडिंग पॉइंट है मैग्नीट्यूड जीरो और किस एंगल पे, माइनस वन एटी डिग्री वाले एंगल पे, ठीक है। तो ये हुआ हमारा ओमेगा इज इक्वल टू जब इन्फिनाइट पुट किए तब। और इस ध्यान रखेंगे इसका जो एरो है स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट करेंगे एरो को और एंडिंग पॉइंट तक बनाएंगे। तो इस तरह हमने इस ट्रांसफर फंक्शन का, गिवन ट्रांसफर फंक्शन का polar plot बनाया है। अगर वीडियो आपको समझ आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों में और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। Thanks for watching.